नमस्कार मेरे यूटूब चैनल में आप सबों का स्वागत है आज हम लोग जटपट में एक नास्ता बना रहे हैं जो काफी हिल्दी भी होता है और बहुत ही टेस्टी भी होता है तो चलिए देखते हैं कि हम क्या बना रहे हैं और आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लाइक और फॉलो जरूर करें तो चलिए इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए और कैसे हम जटपट में बना सकते हैं वह हम देखते हैं को आलू बड़े साइच का ब्वाइल की हूं आलू को मैं छीली उसमें आधा से आधा चमच मिर्ची पावडर डाली हूं आधी चमच गर से मैस करके मिला लूँगी ब्रेड मैं ली हूं साथ आठ पीस है आप अपने हिसाफ से ले ले जितना हमें बनाना होगा उस हिसाफ से हम ले लेंगे इसमें हरी मिर्च और नमक भी आधी चमच डाल दी हूं नमक और मिर्च हमेसा आप लोग अपने स्वाद अंसार ही ले यह नास्ता जटपट में बहुत स्वादिष्ट तयार हो जाता है तुरंत हो जाता है इस तरह से साड़े को हम अच्छे तरीके से मिला लेंगे या मिलाने वाले से मिला सकते हैं यह भी है हम देख लेंगे जैसे हमें होगा वो मिला लेंगे इस तरीके से मैं अच्छे तरीके से मिला ली हूँ और यह लिप करूँगी अब एक ब्रेट स्लाइस लूँगी और इसके ऊपर यह हम रखेंगे और फैलाते जाएंगे चीज हो आपके पास तो वह भी रक्स डाल सकते हैं मेरे पास नहीं है चीज इसलिए मैं नहीं डाल र छोगे और आपके पास हो तो चीज इसलाइस भी आप इसके ऊपर से डाल सकते तो ओर काफी हिल दी हो जाएगा यह तब यह डाल दि और इसके उपर से यह डाल करके अच्छे से मैं बैठा दूँगी और इस तरह तवे पे डाल दूँगी तबा हमारा गरम हो चुका है इसे डाल रही हूं मैं गैस पर फ्राइट पेन डाल दी हूं नॉर्मल तबे भी हम यह बना सकते हैं इसके बाद आधा चम्मच घी इसमें डाल रही हूं मैं और आप चाहो तो रिफाइंड भी डाल सकते हो और इसको अच्छे से फैला दूंगी और इस पर रखोंगी यह डालेंगे और गोल्डेन होने तक इसको सेखूंगी बिल्कुल थोरे से ही घी में मैं इसको सेख रही हूं आप यह अपने हिसाब से डालें कि एक साइड गोल्डेन हो गया है मैं इसको पलट रही हूं आप अपने हिसाब से शेक लें कि कितना गोल्डेन आप चाहिए कितना फ्राइ करेंगे बिल्कुल आधी चमच घी में मैं दोनों साइड सेक ली हूं यह काफी हिल्डी भी होता है तो आप लोग भी जरूर बनाईए एक बार और आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कॉमेंट सेर भी कीजिए और सबसे पहले तो मेरे चैनल को सस्क्राइब की अगर आप फेस्बुक पर हैं तो कामनास कीचेन के नाम से पेज है हमारा उसको भी एक बार जाकर देखें लाइक फॉलो करें इसी तरह दूसरा भी सेक लूँगी इस तरह हम लोगों का हेल्डी नास्ता जटपट में बनने वाला नास्ता बनकर तयार हो गया आप लोग भी जरूर बनाए धन्यवाद यह हम लोगों का ब्रेट का जटपट में नास्ता बनकर तयार हो गया आप लोगों को कैसा लगा ये वीडियो जरूर बताए और आप लोग भी जरूर एक बार बनाए यह बहुत ही हेल्दी नास्ता होता है और इस टामाटर हर मड़ची और लहसन आम की चटनी के साथ गर्मा गर्म खाईए आप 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 आप